आज भी मैं आपसे आपके साथ शेयर करना चाहती हूं कुछ coloring techniques different तरीके से तो देखे आप बच्चों कहा सिखा सकते हैं सबसे पहले जैसे मैं आपको भी बताना चाहती हूं कि यह जो white color है इसको आप cotton कोई से भी color जैसे आपको थोड़ा सा गंदा जाता है तो आप इसको ऐसे soft कपड़े पर रब करके इसको clean कर सकते हैं तो आप मेरा चैनल सबस्क्राइब करिए और ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स अपने बच्चों को सिखाए यह एक मैंने ड्रॉक किया हूँ है चूलिप तो इनको हम यह इस color से करेंगे ठीक है तो क्या है जैसे white color सबसे light है तो सबसे पहले आप नीचे नीचे जैसे आप को कहीं शेडिंग देनी है आप थोड़ा थोड़ा इसमें white color पहले थोड़ा सा apply कर दीजे ताकि थोड़ा सा white बहुत soft color है और फिर देखिए कहीं कहीं petals में आप यह dark color apply करिए अब आप इसको साथ में rose pinky मैंने purple चे किया यह आप rose pink इसमें धीरे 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 करके हलके हातों से आप यह apply करिए और इनको mix कैसे करेंगे देखिए बहुत गड़ाके नहीं करना है फिर यह lines define करिए और यह जो कपड़ा है इसको आप इस तरीके से मैंने पहले ही पता है टिप बनाईए और फिर टिप को थोड़ा थोड़ा white के साथ तो बहुत हलका रब करिए और यह देखिए इसको smooth करिए तो दोनों colors आपस में merge हो जाएंगे और इसको जिस direction में हमने colors लगाए हैं उसी direction में आप हलके हलके हाथों से इसको mix करिए ताकि जहां जहां हम dark देना चाहरे हैं वहां वहां dark है और जहां light है वहां light है again white इसके उपर apply कर सकते हैं यह देखिए लग्योअ आप आप सकते हैं I can see some evidences come with me and let it dance Tell me these colorful stories Where I don't know but life is also A place made of many many dreams Always stay connected What you gonna do if I do Tell me what you know, yes you know It's a family, my magic joy in a dream What you gonna say if you stay Look at this fire in your hand Made of many kisses, my magic joy in a dream I believe And you need to keep your eyes out If you have a problem with spread, you need to keep your hands on this paper पर रखके आप बटर पेपर ले सकते हैं ताकि नीचे वाला आपका कलर समझ ना हो ठीक है अब देखिए मैं आपको लीफ करके बताती हूं लीफ में आप कैसे कलर ले सकते हैं देखिए सैप क्रीन लीजे येलो ओकर लीजे एक बड़ी कॉमिनेशन मैंने पहले बताया है चला रही हूं कैसे रख्यों यह हूं बच्चों को नहीं समझ में आएगा आप पहले लांग करिए आप पहले देखिए फिर उसके बाद उसको आप सिखा सकते हैं ये कराएं इसके बाद जो डाग कलर है वो है येलो ओकर एंद फिर लास में सैप करीन ये देखिए अगेन वैसे लीजिए ये लीफ ये दिखें ये आपको लग रहा है कि लीफ बहुत ही लाइट हो गई है तो आप फिर से इस पे हलका सा सैप क्रीन चला सकते हैं और अब इसको मिक्स करेए ये दिखें ये लीफ का ये दिखें लीफ का टर्म दिख रहा है मैंने आपको बताया लेकिन मैंने ही नहीं किया इस चीच का धियान रखें दिखें गंदा हो रहा है फिर अगेन जहां पर लाइट करना है वहां पर आपको थोड़ा थोड़ा ये दिखें आप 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 लीफ में हमेशा ही डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन कंबिनेशन करें ये दिखें ये भी अच्छा लगता है कलर नाचरल लगता है बहुत ध्यान से आप इतने फाइन वर्ग के लिए आप इयर बड़ भी यूज कर सकती है ये दिखें इयर बड़ दीजे इयर बड़ से भी आप आलागी उतना अच्छा समज नहीं होता है सबसे अच्छी समज के लिए सबसे अच्छा टूल हमारी फिंगर टिप ही होती है लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं देखें यहां पर अब हम स्टैम को देने के लिए इसमें थोड़ा सा डाक लाने के लिए इसको समझना करें यहां पर थोड़ा हमको लीफ का टर्न दिखाना है तो दिखें थोड़ा सा यहां यहां यह देखें अब इसी तरीके से हम यह वाला फ्लार भी कर लेते हैं मैं आपको जल्दी से करके बताती हूं इसमें आप अंदर वाले पोर्शन में वाइट लगाई है यह देखें फिर उसके बाद डार्क टोन से पहले से आप डिफाइन कर दीजी अपनी डार्क लाइन्स यह दोड़ी है प्रीफ। कर दो अर दो, कर दो, कर दो दो. क्रिश करें ज क्रिए और इंग बाल Anime में में। ए्यान प्रॉआर्ई ऌ prosecution करेंग क्योंग यह देखिए एक और पिक्चर देगार है आपने दी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स लेते रहे अपने बच्चों को सिखाते रहे और अपना दिन कलरफुल बनाईए थैंक यू वे नाइस डे